हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम देखेंगे आप लोगों को एसएससी रेलवे बैंक में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस, जो कि इस टाइप के क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं बैंक में भी, एसएससी में भी, रेलवे में भी। तो आइए आज इसका हम शॉर्ट ट्रिक देखते हैं कि इसको बनाएँगे कैसे, और ट्रिक नहीं कहिए, इसको एक लॉजिक ही बोल लीजिए कि कैसे ये सॉल्व होगा। तो आइए देखते हैं कि कैसे सॉल्व होगा ये। तो सबसे पहले देखिए कि क्या है ये, वन प्लस वन अपॉन में वन प्लस वन अपॉन में वन प्लस वन अपॉन में one plus two by three है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस ये देखना है कि ये नीचे में क्या है, तो ये है टू बाई थ्री। तो आप कुछ मत कीजिए, इसको ये जो ऊपर वाला है इसको पहले लिख लीजिए और ये जो नीचे वाला है इसको बाद में लिख लीजिए, हो गया। और उसके बाद में देख लीजिए कि ये कितने टर्म है, तो एक दो तीन चार, चार टर्म है, तो चार ऐसे लाइन कर लीजिए या फिर डॉट कर लीजिए, जो आपका मन सो कर लीजिए, ये हो गया। और उसके बाद में क्या है कि प्लस इन दोनों के बीच का रिलेशन कैसा है, प्लस का, इन दोनों के बीच का रिलेशन कैसा है, प्लस का, यानी कि प्लस प्लस का सभी जगहों पे प्लस का रिलेशन है। तो सभी जगहों पे प्लस का रिलेशन है, तो क्या करेंगे कि अब आप लोगों को कुछ नहीं करना है, ये जो आपको दिख रहा है इसके साथ प्लस करते हुए चले जाना है। तो ये टू और थ्री कितना होगा, फाइव, और फिर अगले टर्म के लिए इन दोनों को प्लस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, एट। इस अब अगले टर्म के लिए इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, थर्टीन, और अगले टर्म के लिए इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी वन। अब देखिए कि ये हो गया आपका ट्वेंटी वन। अब इसका जो फ्रैक्शन में आंसर जो होगा ये आपका होगा, इस पूरे फ्रैक्शन का जो आंसर होगा इसका ये हो जाएगा आपका लास्ट अपॉन सेकेंड लास्ट, यानी कि लास्ट क्या है आपका 21 और सेकेंड लास्ट क्या है 13, जो कि आपका ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, और आगे देखते हैं। अब मान लीजिए कि ये तो हो गया कि प्लस वाला है, एक बार आप लोग देख लीजिए कि मतलब समझ में आया कि नहीं, और फिर अगर नहीं समझ में आएगा तो फिर से आप वीडियो को रिवाइंड करके ये यही क्वेश्चन आप रिपीट कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब ठीक है, अब आगे देखते हैं कि मान लीजिए ये तो प्लस प्लस वाला है तो आप ऐसे कर लिए। अगर यहीं पे अब ऐसा थोड़े है कि मान लीजिए कि प्लस ही केवल आएगा, ऐसा थोड़े है कि केवल प्लस ही आएगा, माइनस में भी दे सकता है कि माइनस का क्या होगा। तो इसके माइनस के लिए अब क्या करेंगे कि आइए उसके लिए अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं।
आइए देख लेते हैं। देखिए अब यहाँ पे देख रहे हैं कि ये प्लस प्लस माइनस माइनस है, तो इसमें भी कुछ नहीं करना है आप लोगों को, सेम टू सेम वैसे ही करना है जैसे कि हम बोले थे। यानी कि क्या बोले थे कि ये जो थ्री बाई फोर आपको लास्ट में जो दिख रहा है इसको ज्यों का त्यों लिख देना है, यानी कि ये कितना होगा थ्री और फोर, ये हो गया। और फिर देख लेना है कि टर्म कितने हैं, वन टू थ्री फोर। यहाँ पे क्या कर लीजिए आप ऐसे फोर डिजिट लगा लीजिए, फोर लाइन लगा दीजिए। और फिर क्या करना है कि ये हो गया, तो अब इसके बाद देखिए कि यहाँ पे सबसे पहले क्या है, माइनस है, तो माइनस है तो कुछ नहीं करना है आपको, इसमें से माइनस कर देना है। तो माइनस करेंगे तो फोर माइनस थ्री कितना होगा, वन होगा, वन होगा। और अगले टर्म में देखेंगे तो यहाँ तक का हमारा कंप्लीट हो गया, यहाँ तक का हमारा ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद देखेंगे कि माइनस है, तो माइनस है तो फिर क्या करेंगे, अगले टर्म में से जस्ट उसके पहले वाला टर्म घटा देंगे, यानी कि एक में से चार घटेगा कितना होगा, माइनस का थ्री, कितना होगा, माइनस का थ्री। अब ये माइनस का थ्री हो गया। अब अगले टर्म यहाँ तक का कंप्लीट हमारा हो गया टर्म, तो ये अब यहाँ पे देखेंगे कि प्लस है, तो अब क्या करेंगे कि पहले वाले से दूसरा वाला प्लस करेंगे, यानी कि माइनस थ्री और प्लस वन करेंगे तो कितना होगा, माइनस का टू होगा। कितना होगा दोस्त, माइनस का टू होगा। उसके बाद फिर देखते हैं कि ये प्लस हो गया, तो अब इसके बाद में भी क्या है, प्लस है, इसके बाद में भी क्या है, प्लस है। तो अब क्या करेंगे कि लास्ट वाले टर्म के साथ उसे जस्ट पहले वाला टर्म फिर ऐड कर देंगे, यानी कि माइनस टू में माइनस थ्री ऐड करेंगे तो कितना होगा, माइनस का फाइव। और इस फ्रैक्शन का जो आंसर होगा, इस फ्रैक्शन का जो आंसर होगा लास्ट टर्म अपॉन में सेकेंड लास्ट टर्म, यानी कि कितना हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन में माइनस टू, और ये माइनस माइनस कैंसिल आउट होगा तो क्या होगा फाइव अपॉन में टू, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्त, आप लोग एक बार समझ लीजिए, देख लीजिए इसको फिर से समझ लेते हैं। ठीक है, और इसके आगे जस्ट एक और क्वेश्चन देखते हैं। मान लीजिए कि ये तो यहाँ पे माइनस माइनस, अब ऐसा क्वेश्चन आपका जो भी होगा ना आप वहां से क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, अब अगले दिन के लिए देखेंगे, आज तो केवल दो ही करा करके छोड़ दे रहे हैं, इस पे आप लोग और क्वेश्चन बनाइएगा। और अगले दिन जो हम देखिए क्या देखेंगे कि यहाँ पे एक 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 है, यहाँ पे एक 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 है। अब यहाँ पर मान लीजिए कि कोई दूसरा डिजिट आ जाए तो यहाँ पे एक एक के बदले में दो तीन चार पांच कुछ भी आ जाए तो उसके लिए कैसे बनाएंगे, तो आप लोगों को ये अगले नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय।